विदिशा के बड़े अनाज व्यापारी सुर्गी मोहन कल्यार जी की आज मनी पचासवी पुनेती थी कच्छी भवन में आयजित कारक्रम में दी गई श्यद्धान जली उनकी इसमती में गरुईबों को कराया गया भोजन विदिशा सहर के जानमाने अनाज व्यापारी मोहन कल्यार जी की आज पचासवी पुनेती थी के मौके पर कच्छी भवन में समाज जन और समाज सेवियो दोरा श्यद्धान जली कारक्रम आयजित किया गया साथ ही उनकी याद में गरीबों को निशुल को भूजन विद्रित किया गया समाज से एतुल शाहा ने बताए कि मोहन जी कल्यार बड़े व्यापारी होने के बाबजूत सबी लोगों के लिए समान व्यवार रखते थे छोटे व्यापारियों के लिए भी अपने समान ही मानते थे कि एक बहुत बड़ी सक्सियत परमादर्णिय स्री मोंजी कल्यांजी जो अनाज के व्यवसाई थे व्यवदी सामें एक परतिष्थित अनाज व्यवसाई के रूप में उन्होंने अपनी परतिष्था अरजित की उनकी इमानदारी और करमटता को आज भी किसान वैपारी और अधिकारी लोग जानते हैं सादा जीवन उच्छ बचार को अपने जीवन में आत्मसाथ किया किंचित मातर भी एहम उनके जीवन में नहीरा सदेव सुख दुख में प्रतेक व्यक्ती के साथ रहे गरीबों के हमदर्द रहे छोटे वैपारियों को भी अपने समकक्ष खड़े रखने के लिए उन्होंने हमेशा सहयोग प्रदान किया एसे मौन जी कल्यान जी जी की पचास भी पुनिते थी हमने कच्छी भवन में जो विदीशा सेवा संस्थान के मात्यम से प्रती दिन भोजन वित्रिस होता भा मनाया और उसके बाद सबको भोजन प्रसादी भी उनकी इसमेशा